सऊदी अरब में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ने खुदाई के दौरान करीब 8000 साल पुराने शहर की खोज की है, जिसमें प्राचीन मंदिर मिला है। सऊदी अरब के सबसे प्राचीन शहर में प्राचीन मंदिर मिलने की ये घटना पूरी दुनिया में फैल गई है। वहीं खुदाई में मंदिर मिलने के साथ साथ कई ऐसी चीजें मिली हैं जिसने पुरातत्वविदों को हैरान कर दिया है। सऊदी अरब की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये प्राचीन मंदिर सऊदी अरब की राजधानी रियाद के दक्षिण पश्चिम इलाके में बसा शहर अल्फौ में मिला है, जहां पुरातत्वविद खुदाई कर रहे थे। खुदाई में मिला प्राचीन मंदिर। अरब न्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब हेरिटेज कमीशन, जो सऊदी अरब और फ्रांस के पुरातत्वविदों का संगठन है, उसने अल्फौ शहर में खुदाई के दौरान मंदिर की खोज की है। इस खुदाई के दौरान एक प्राचीन मानव बस्ती भी मिली है, जिसके बारे में अनुमान लगाया जा रहा है कि यहाँ पर इंसानों की बड़ी आबादी रहा करती होगी। रिपोर्ट के मुताबिक ये बस्ती नवपाषाण काल की हो सकती है और बस्तियों के अवशेषों की खोज व्यापक जमीनी सर्वेक्षण कार्य, पुरातात्विक जांच वितरण, लेजर स्कैनिंग और ग्राउंड पेनेट्रेटिंग रडार के उपयोग से की गई थी। अरब न्यूज ने कहा है कि सऊदी विरासत आयोग ने देश की राजधानी रियाद के दक्षिण पश्चिम में अल्फौ की साइट पर 8000 साल पुराने पुरातात्विक स्थल की खोज की है। मंदिर के पास मिले वेदी के अवशेष। पुरातत्वविदों ने ऐतिहासिक निष्कर्षों की खोज के लिए फोटोग्राफी, ड्रोन सर्वेक्षण, भूभौतिकीय सर्वेक्षण और लाइट डिटेक्शन तकनीक का इस्तेमाल किया था। लेकिन यहाँ पर मंदिर मिलना सबसे ज्यादा चौंकाने वाली बात है। मंदिर के पास ही जांच के दौरान वेदी के अवशेष मिले हैं, जिसको लेकर पुरातत्वविदों का कहना है कि ऐसा प्रतीत होता है कि यहाँ पर रहने वाले लोग पूजा पाठ करने के अलावा धार्मिक अनुष्ठान भी किया करते थे और यहाँ जो मानव बस्ती मिला है उनकी पूजा पाठ में काफी गहरी आस्था रही होगी। अरब न्यूज के मुताबिक इस मंदिर का हालांकि ज्यादातर हिस्सा अब खत्म हो गया है, लेकिन मंदिर के पत्थरों के अवशेष अभी भी मौजूद हैं। वहीं तुवाइक पहाड़ों के किनारे पर एक वेदी का हिस्सा पाया गया है। इस मंदिर का उपयोग अल्फौ शहर के निवासियों द्वारा पूजा स्थल के रूप में किया जाता था। अरब न्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक खुदाई के दौरान पुरातत्वविदों को इस साइट पर 2807 बिखरे हुए मकबरे मिले हैं, जिन्हें छह समूहों में वर्गीकृत किया गया है, जो दफनाने की अलग अलग समय अवधि का प्रतिनिधित्व करते हैं। वहीं यहाँ पर एक धार्मिक शिलालेख भी मिला है, जिनमें से एक प्राचीन देवता को संबोधित किया गया है। इस देवता का नाम पत्थर पर खल लिखा हुआ है। अरब न्यूज ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि ये खोजें प्राचीन शहर अल्फौ की धार्मिक प्रथाओं को गहराई से देखने और समझने की सुविधा प्रदान करती हैं। इसके साथ ही केंद्रित सर्वेक्षण कार्य और रिमोट सेंसिंग छवियों ने कई कृषि क्षेत्रों का भी खुलासा किया, जो पुरातत्वविदों का मानना कि प्राचीन शहर के निवासियों के लिए फसलों और खाद्य सुरक्षा के विकास में योगदान दिया होगा। आलीशान भवन की नींव भी मिली। इसके साथ ही पुरातत्वविदों को चार स्मारकीय भवनों की नींव भी मिली है। इन खोजों ने सिंचाई प्रणाली की पहचान की है। इंसानों की जो बस्ती मिली है उसमें हैरान करने वाली बात यह है कि वहां पर सैकड़ों भूमिगत जलाशय मिले हैं, यानी वहां पर पानी को जमा करके रखा जाता था और दैनिक कार्य के अलावा खेती के कार्यों में भी उनका इस्तेमाल किया जाता था। तुवाइक पर्वत के किनारे पर जो चट्टानों पर कई तस्वीरें भी बनाई हुई मिली हैं, जो उस वक्त की स्थिति और लड़ाइयों के साथ साथ दैनिक गतिविधियों के बारे में जानकारी दे रहे हैं।
वादी अल दावासिर और नजरान शहरों को जोड़ने वाली आधुनिक सड़क पर वादी अल दावासर के दक्षिण में 100 किलोमीटर की दूरी पर यह खोज की गई है। अल्फो साइट की खुदाई और फील्डवर्क सऊदी पुरातत्वविद डॉक्टर अब्दुल रहमान अल अंसारी के नेतृत्व में किंग सऊद विश्वविद्यालय के प्रयासों से शुरू हुआ था, जो पिछले 40 वर्षों से जारी है। आवासीय क्षेत्र और बाजार भी मिला। अरब न्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक इस जगह पर खुदाई के दौरान आवासीय क्षेत्र, बाजार, मंदिर और मकबरे मिले हैं, जिन्हें प्रकाशित किए गए सात अलग अलग खंडों में बनाया गया था। आयोग सऊदी इतिहास को बढ़ावा देने और संरक्षित करने की उम्मीद में किंगडम में सांस्कृतिक विरासत स्थलों की खोज और सुरक्षा के अपने प्रयासों को जारी रख रहा है। आखिरी तस्वीर फाइल।